हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Aap Ka Garden में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। आज की वीडियो syngonium plant के बारे में है। इसे एरोहेड नाम से भी जानते हैं। एरोहेड से मतलब है कि जो जैसे एरो होती है ना, तीर, उसका जो हेड होता है नुकीला, इसकी जो पत्तियों की शेप होती है बिल्कुल वैसी ही होती है, इसीलिए इसे एरोहेड कहा जाता है। सिंगोनियम एक एवरग्रीन ओर्नामेंटल प्लांट है। बाकी जो ओर्नामेंटल प्लांट्स होते हैं उनसे ये थोड़ा सा अलग है। जैसे कुछ इंडोर प्लांट्स होते हैं वो इंडोर में ही अच्छी परफॉर्मेंस दे पाते हैं, और कुछ आउटडोर प्लांट्स होते हैं जो आउटडोर में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं पर वो इंडोर में अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे पाते। पर सिंगोनियम का ये पौधा इंडोर और आउटडोर दोनों जगह बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देता है। या फिर इस तरह कह सकते हैं कि ये पौधा फुल सनलाइट में भी बहुत अच्छे से grow होता है और शेड में भी बहुत अच्छे से grow होता है। और ये सिंगोनियम का प्लांट बहुत ही लो मेंटेनेंस का प्लांट है। आप एक बार लगा दोगे तो इसकी बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस पौधे का कुछ कुछ जो नेचर है वो मनी प्लांट के नेचर से मैच करता है। जैसे मतलब ये एक क्रीपर के रूप में भी grow होता है, जैसे मनी प्लांट की भी बेल हो जाती है बिल्कुल वैसे ही। जैसे मेरे इस पौधे में मतलब काफ़ी लंबी वो स्टेम निकल आई है जो मैंने बाहर की तरफ लटकाई हुई है। इसके साथ साथ इसमें एक स्वीट पोटैटो की बेल भी लगी हुई है मैरून कलर की। वैसे तो सिंगोनियम के प्लांट को grow करना बहुत ही इजी है, फिर भी मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स देना चाहती हूँ जिससे आपका प्लांट हमेशा हरा भरा और फलता फूलता रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं इसकी प्रोपोगेशन की कि हम इसे कैसे grow कर सकते हैं। सिंगोनियम के प्लांट को कटिंग से बहुत आसानी से grow किया जा सकता है। आप देखते होंगे कि आपके सिंगोनियम के प्लांट में नई नई ब्रांचेस निकलती रहती हैं, उनमें से नई नई पत्तियां निकलती रहती हैं। तो इसमें स्टेम की कोई कमी नहीं होती है, कहीं से भी कोई छोटी सी स्टेम लेकर आप मिट्टी में लगा सकते हैं। जैसे देखिए मेरे में अभी एक न्यू लीफ निकली है, इससे पहले भी मैंने आपको दिखाई थी। और तो इसमें बहुत सारी ब्रांचेस हो गई हैं, कुछ तो बहुत बड़ी-बड़ी हो गई हैं जो मैंने बाहर की तरफ लटका दी हैं। तो आप कोई भी ब्रांच लेकर, मतलब पाँच छः इंच की कोई भी ब्रांच लेकर उसे मिट्टी में लगा सकते हैं, वो बहुत इजीली grow हो जाती है और नया पौधा तैयार हो जाता है। अच्छा, कटिंग के अलावा इसकी ब्रांचेस पर जो थोड़ी जड़ें जैसी निकलती रहती हैं, जिन्हें रनर्स भी कहते हैं इसकी, ये देखिए जैसी ये जड़ें दिख रही हैं ना, ये इसके नोड्स मतलब जो जो छोटी-छोटी गांठें जैसी होती हैं, जोड़ वहाँ से निकलती हैं। अगर आप अपने इस सिंगोनियम के प्लांट की इस ब्रांच को जिसमें रनर्स हैं, मतलब जो थोड़ी-थोड़ी नोड से जड़ें निकल रही हैं, उनको मिट्टी में दबा देंगे तो भी वहाँ से नया पौधा तैयार हो जाएगा। अब बात करते हैं सॉइल की। तो फ्रेंड्स यहाँ पर बता दूँ कि सिंगोनियम का प्लांट कैसी भी मिट्टी में grow हो सकता है।
जब भी आप इस पौधे को गमले में लगाएं तो पॉटिंग मिक्सचर ऐसा रखें कि बहुत ज़्यादा देर पानी नहीं रुकना चाहिए। हालांकि इस प्लांट को मॉइस्चर पसंद है, जैसे मनी प्लांट को भी मॉइस्चर पसंद है और उसमें हम एक मॉइस्ट स्टिक भी लगा देते हैं, उसी तरह आप इसमें भी मॉइस्ट स्टिक लगा सकते हैं। पर गमले में पानी भरा रहना ठीक नहीं होता है। ज़्यादा पानी से नीचे से इसकी जो पत्तियां हैं वो ख़राब होने लगती हैं। गर्मियों में आप इसे दोनों टाइम पानी दें और सर्दियों में और रेनी सीजन में जब भी इसकी मिट्टी सूखे तभी आप इसको पानी दें। अब बात करते हैं फर्टिलाइज़र की। वैसे तो इस सिंगोनियम के प्लांट को बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ती है और ये अपने आप ही बहुत अच्छे से grow होता है, पर दो तीन महीने में आप इसे थोड़ा सा काउ मैनवर या वर्मी कंपोस्ट या जो भी आप बाकी प्लांट्स में फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं यूज़ कर सकते हैं। इससे ये प्लांट बहुत हेल्दी बना रहेगा। अब आते हैं सनलाइट पर। तो ये तो मैंने आपको वीडियो के शुरू में भी बता दिया है या फिर मैंने टाइटल में भी लिखा है कि ये पौधा ऐसा पौधा है जो फुल सनलाइट और बिना सनलाइट के भी बहुत अच्छे से grow होता है। इसलिए आप इसे अपनी सुविधा के हिसाब से अपने घर के अंदर भी रख सकते हैं और घर के बाहर भी रख सकते हैं। अच्छा, मैंने आपको इस वीडियो के शुरू में बताया कि इस सिंगोनियम के प्लांट को बेल के रूप में भी grow कर सकते हैं।
जैसे अगर आप इसे बाहर ओपन एरिया में मतलब गार्डन वगैरह में लगाएंगे और किसी ट्री के पास लगाएंगे तो इसकी जो बेल है ये पेड़ के ऊपर चढ़ जाती है। उस टाइम आप देखेंगे कि जो इसके ये पत्ते हैं ये काफ़ी बड़े-बड़े हो जाते हैं, मतलब किसी पेड़ के ऊपर चढ़ने के बाद। अच्छा फ्रेंड्स, यहाँ पर बता दूं कि ये सिंगोनियम का जो प्लांट है ये कई कलर में आता है। जैसे मेरे पास तो ये ग्रीन कलर का है, इसमें थोड़ा ग्रेइश कलर की पत्तियों वाला आता है या पिंक कलर की पत्तियों वाला भी मिलता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस वीडियो की तरह अपने प्लांट की केयर करेंगे तो आपका प्लांट बहुत अच्छे से grow होगा। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप सबके लिए बहुत यूज़फुल होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो आप इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और कुछ पूछना है तो कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं। और अगर मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें, ताकि अच्छी-अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहें। और फ्रेंड्स, मेरी तरफ से आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को रेगुलरली देखते रहें। मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। Thank you viewers, आपका दिन शुभ हो।